हेलो एवरीवन, सबको मेरी तरफ से बहुत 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 नवरात्रि की, दशहरे की शुभकामनाएँ। तो आज हम जो बनाने जा रहे हैं वो है नवरात्रि का फूड। बेसिकली जो हम व्रत रखते हैं उस टाइम पर जो हमने खाना खाना होता है, तो ये वो वाला आलू का परांठा है जो हम व्रत के टाइम पे खा सकते हैं। प्लीज़ इग्नोर ये कुकर की विसल्स वगैरह, क्योंकि आज मैं कहीं अकेले में जाकर नहीं रिकॉर्डिंग कर सकती। तो मैंने उबले हुए आलू लिए थे तीन, जिसमें कि मैंने हरा धनिया और हरी मिर्च डालकर इनको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। मैं जो आज आलू का परांठा बना रही हूँ वो मैं कुट्टू के आटे का परांठा बना रही हूँ। तो अगर आपको भी नवरात्रों में कुछ टेस्टी सा खाने का मन करे तो आप ये ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसमें मैंने अब मैं डाल रही हूँ करीब एक कटोरी कुट्टू का आटा, यानी कि आपने तीन आलू लिए हैं, आप उसमें एक कटोरी कुट्टू का आटा डाल सकते हैं। तो आप प्रोपोर्शन और रेशो उस हिसाब से सेट कर लीजिए। प्लस अब मैं इसमें कुछ सूखे मसाले डालने वाली हूँ जो हम लोग खा लेते हैं व्रत में। अगर आप नहीं खाते आप वो स्किप कर सकते हैं। मैंने इसमें काला नमक डाला है, आप सेंधा नमक डाल सकते हैं, आप अपनी इच्छा के हिसाब से डाल लीजिए। गरम मसाला डाला है मैंने इसमें। देन इसमें डाल रही हूँ अजवाइन, लाल मिर्च और इसमें डाल रही हूँ मैं थोड़ा सा देसी घी। आप चाहें तो रिफाइंड का भी यूज़ कर सकते हैं, बट सिंस मैं नवरात्रे में देसी घी ही यूज़ करती हूँ, मैं नहीं यूज़ करती रिफाइंड वगैरह, तो मैंने इसमें थोड़ा सा देसी घी डाला है। और इन सब चीज़ों को मैं अच्छे से, बहुत अच्छे से मिक्स करके इसका एक स्मूथ सा आटा प्रिपेयर कर लूँगी। आपको ना बेसिकली इतना स्मूथ करना है कि वो आपके हाथ पर नहीं चिपके, लेकिन टाइट नहीं होना चाहिए। अगर वो टाइट होगा ना तो वो रोटी नहीं बनेगी ठीक से। तो यू कैन सी कि ये कितना स्मूथ सा मैंने आटा गूंद लिया है। अब इसको जो रोटी बनाने का, जो इसका परांठा बनाने का प्रोसीजर है वो थोड़ा सा ट्रिकी है। आप दो तरीके से बना सकते हैं। बेसिकली मैं जो बना रही हूँ, मैं हाथ से ही बना रही हूँ। अगर आप हाथ से कंफर्टेबल नहीं हैं तो आप ये देखो, ये मैंने पॉलीथिन लिया है तो मैं तो इसके ऊपर रख के बना रही हूँ। अगर आप इस तरह से कंफर्टेबल नहीं हो तो आप पॉलीथिन के बीच में इसको सेट करके बेलन से बेल सकते हैं। देन पॉलीथिन का एक साइड आप उठाएंगे तो आपका ये इजीली निकल जाएगा। अब आपने क्या करना है, इस पे ये पेड़ा रख रही हूँ मैं, जो तरीके से बना रही हूँ मैं आपको वो दिखा रही हूँ। मैंने इस पे ये पेड़ा रखा, इस तरह से इसको आटे को मैंने हाथ से ही आ, मतलब पटक पटक के मारना शुरू करा और जिसकी वजह से ये वो फ्लैट हो जाएगी। नहीं तो आप इसके ऊपर एक और वो रखिए प्लास्टिक, कुछ ऐसा पॉलीथिन वगैरह, एंड देन ऊपर कुछ भार डाल दीजिए, ये अपने आप एक पूड़ी की या प्लेट परांठे की शेप में आ जाएगा। दैट्स इट. अब हमने तवे को अच्छे से गर्म करना है। वैसे तो ये नॉन स्टिक है, अच्छे से गर्म कर लीजिए और उसके बाद आप इसको उलट पलट कर सेक लीजिए।
इस पर हम घी लगाएंगे, घी लगाकर इसको सेक लेंगे। मतलब आप यकीन मानिए ये इतनी टेस्टी होती है, इतनी टेस्टी होती है कि आप जब व्रत नहीं चल रहे होंगे ना, आप तब भी सोचेंगे कि मैं इसको बना के खा सकती हूँ। <laughs> बिल्कुल खा सकते हैं आप इसको बनाकर। तो मैं इसको पनीर की सब्ज़ी के साथ सर्व करने वाली हूँ। ये पनीर की भी जो सब्ज़ी बनाई है मैंने, ये बिना प्याज, बिना लहसुन, बिना क्रीम और बिना मतलब व्रत के लिए ही बनाई है स्पेसिफिकली कि हम इसको व्रत में खा सकें। इसके साथ आप मूली चटनी और मतलब व्रत की चटनी खा सकते हैं, मूली खा सकते हैं, प्लस आप पनीर की सब्ज़ी तो खा ही रहे हैं। आप इसके साथ आलू की सब्ज़ी बना सकते हैं, बट आलू के परांठे के साथ आलू की सब्ज़ी कुछ खास नहीं लगेगी, तो इसलिए मैं इसको पनीर की सब्ज़ी के साथ ही सर्व करने वाली हूँ। तो आप ये परांठा ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आने वाला है। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.